नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आज हमें अहमदाबाद में 5 साल हो गए हैं इधर, आज हमें ऐसी भुखमरी देखने को मिल रहा है कि ना हमारे खाने का ठिकाना, ना पानी पीने का ठिकाना। सर यहाँ ऐसी भुखमरी हो गई, हम नहीं भी तो इस बिल्डिंग में 35 से 40 बंदे फंसे हैं उत्तराखंड के। और जब गुजरात सरकार अपने लोगों को लेने के लिए यहाँ से बस भेज सकती है, क्या उत्तराखंड सरकार नहीं भेज सकती है? क्या उत्तराखंड सरकार में इतना दम नहीं है? क्या हम इंसान नहीं है? क्या हमें अपनी जान प्यारी नहीं है? हमारे भी माता पिता हैं। यहाँ से कल ऋषिकेश हरिद्वार से अहमदाबाद 14 बसें आई। बस इधर आके हम बस स्टैंड भी गए तो बस वालों ने हमें अंदर घुसने की परमिशन नहीं दी। वो खाली बस ऋषिकेश को ले गए, वो खाली बस ऋषिकेश को ले गए कि उत्तराखंड सरकार ये परमिशन नहीं दे पाएगी क्या? हमें ऐसे ही भुखमरी से मरना होगा क्या सर?
और हम वैसे ही परेशान हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बुरी तरीके से फंसे हुए हैं। क्या करें हम लोग? ना पीने का पानी है, ना किसी चीज़ का है, मरने के अलावा और क्या है अब यहाँ।
तो पैसा भी खत्म हो गया है।
सारे हेल्पलाइन नंबरों में कॉल करके देख लिया है,
किसी पे कॉल करो तो ना बस आती है।
कोई कहीं का नंबर दे रहा है, कोई कहीं का नंबर दे रहा है।
देहरादून सीएमओ ऑफिस में तक भी मैंने कॉल किया, वहाँ से कोई भी रिस्पॉन्स ही नहीं मिला कि सर हम इंसान नहीं है क्या, हमारे पे हमें अपनी जान प्यारी नहीं है?
कुत्ते जैसी हालत हो।
जो पैसे थे वो हमने अपने घर डाल दिए। अब यहाँ क्या करें हम?
जो हमसे बन पड़ सकता था वो सब हम कर चुके हैं। अब लास्ट ऑप्शन यही है कि हमारे पास हम वीडियो बना के लाइव पोस्ट
हार के हम थक चुके हैं।
अब कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहा, तो हमें लास्ट में ये आना पड़ा, लाइव आना पड़ा कि हमें यहाँ से कोई ले जाने वाला नहीं है, इससे बढ़िया हम फेसबुक में लाइव डालते हैं।
कर रहे हैं।
हम यहाँ 35 से 40 बंदे फंसे हैं, सब उत्तराखंड के। जब गुजरात सरकार अपने लोगों को लाने के लिए बस भेज सकती है, क्या उत्तराखंड सरकार नहीं भेज सकती है?
भेज सकती है कि नहीं भेज सकती?
भेज सकती है, क्यों नहीं भेजेगी?
भेजना चाहिए, भेजना भी चाहिए।
हम क्या करेंगे बोलो?
देखो ये ऐसे बैठे हैं,
अभी तो 15 दिन का अगर लंबा गया तो हमारा क्या होगा?
अभी तो लॉकडाउन और लंबा बता रहे हैं, तो हमारा क्या हाल होगा?
हम क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे? ना हमारा घर है, ना हमारा ठिकाना है यहाँ,
हम क्या करेंगे? यहाँ तो प्रदेश है ना हमारा कोई है, ना कुछ है हमारा, ना खाने का ठिकाना, ना पीने का ठिकाना, ना रहने का ठिकाना।
क्या करेंगे हम?
तो क्या करेंगे हम? ऐसी भुखमरी से मरेंगे क्या? क्या ऐसे ही हमारा देश पीछे पीछे चले जाएगा? देश पीछे।
क्या करें अब हम?
एक ही दादा है मेरे यूकेडी के, वो दिल्ली से, रंजीत गड़कोटी करके नाम है उनका। उन्होंने हमें इतना सांस दिलाया, अभी तक जीने की सांस उनने ही दिलाई है कि आप बस वहीं पे बैठो, मैं करता हूँ कुछ जुगाड़ करके। उनकी सांसों से, उनके ही सहज से हम अपनी सांस ले रहे हैं, नहीं तो वह कब का हम भूखमरी से।
मर चुके होते।
मर गए होते।
हेल्पलाइन नंबरों का रास्ता हम अपना चुके हैं, सब हमने ट्राई कर लिया है देख के पहले ही।